दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में call log में किसी का भी नाम नहीं दिखा रहा है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम दिखाते हैं, हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है मेरे में सारे नंबर्स तो दिखा रहा है बट किसी का भी नाम यहाँ पर नहीं दिखा रहा है। तो अगर आपके में भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप इसको कैसे फिक्स करेंगे, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको एक छोटी सी सेटिंग करनी है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, आप चले जाइए अपने फ़ोन की सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको करना है नीचे की ओर स्क्रॉल। और जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप्स का, आप इस पर क्लिक करिए। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा मैनेज ऐप्स का, आप इस पर क्लिक करिए। अगर आपका कोई और फ़ोन होगा तो हो सकता है आपके में ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट दिखा रहा हो, तो आपको उस पर क्लिक कर लेना है, जहाँ पे आपको सारे ऐप्स की लिस्ट मिल जाती है। यहाँ पे आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। आपको यहाँ पे फ़ोन नाम का एक एप्लीकेशन होगा, वो ढूंढ लेना है, या फिर आप ऊपर लिख करके सर्च कर लीजिए। तो हम यहाँ पर सर्च कर लेते हैं फ़ोन, तो ये रहा, आप देख सकते हैं। आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप परमिशंस का, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है एक परमिशन दिखेगी कॉन्टैक्ट्स की, आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डोंट अलाउ है, मतलब डिनाइड है। आपको सिंपली अलाउ पर क्लिक कर देना है और इसको अलाउ कर देना है। उसके बाद आप बैक कर लीजिए और बैक करने के बाद सिंपली आप अपने ये फ़ोन एप्लीकेशन को जो है फोर्स स्टॉप कर दीजिए एक बार। उसके बाद जब आप ये फ़ोन ऐप खोलेंगे तो आपको नाम जो है दिखाएगा, जिस भी नाम से आपने नंबर सेव कर रखा होगा वो आपको यहाँ पर दिखाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।